दोस्तों, आज हमारे पास Apache 200 4V का digital meter रिपेयर होने के लिए आया हुआ है। इस मीटर में फॉल्ट क्या है और उसका सॉल्यूशन क्या होगा आपको इस छोटी सी वीडियो में देखने के लिए मिलेगा। अगर आपके साथ भी प्रॉब्लम आता है तो आप भी इस वीडियो को देख के सीख सकते हैं। ये मीटर किनका है पहले आपको थोड़ा सा मुलाकात करवा देता हूँ उनसे। इन भाई साहब का है और ये इंडियन आर्मी में है और काफ़ी दूर से हमसे मीटर रिपेयर करवाने के लिए आए हुए हैं। इनके लिए जय हिंद तो ज़रूर लिख देना। तो चलिए सबसे पहले आपको फॉल्ट दिखाता हूँ। ये इनकी ही बाइक पे टेस्ट करूँगा। तो ये कनेक्टर लगा लिया है। अब मैं की को ऑन करता हूँ तो देखिए इस तरीके से डिजिट शो होंगे, फिर मीटर बंद हो जाएगा। फिर से आपको दिखाता हूँ, ये देखिए ऑन हो रहा है, फिर ऑफ हो जा रहा है। आखिर ये फॉल्ट किस जगह से आ रहा है? मैंने इस फॉल्ट को काफ़ी देर तक ढूंढा और मैंने कहा चलिए छोटा सा वीडियो बना देता हूँ, हो सकता है इससे आपको या किसी को फ़ायदा तो ज़रूर मिलेगा। तो यहाँ पर आ, सबसे पहले तो आ, आपको डिस्प्ले इस तरीके से निकालनी है और यहाँ पर देखिए उस डायरेक्ट उस फॉल्ट पे ही ले चलता हूँ, ज़्यादा बड़ा फॉल्ट तो नहीं है। इस रेगुलेटर की इस वाले ट्रैक को आप देखिए और यहाँ पर जा रहा है, उसके बाद नीचे से होते इधर पे जा रहा है वो। देखिए मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखाना चाहूँगा। अगर आप ध्यान से देखोगे तो इस मीटर में वैसे पानी गया हुआ था और पानी जाने की वजह से ये जो मेन ट्रैक है ये गल चुका है। ये देखिए ये ट्रैक गल चुका है, यहाँ से यहाँ तक का जो ट्रैक आ रहा है इधर पे गल चुका है। ये देखिए पानी जाने की वजह से। बस इस ट्रैक को हमने पूरा करना है। इस ट्रैक को पूरा करने से ये काम करने लगेगा, हंड्रेड वन परसेंट काम करने लगेगा। इसमें कोई भी ऐसा फॉल्ट नहीं था। मैंने वैसे मैंने कहा कि यार चलिए वैसे बहुत सारी वीडियो हम पहले बना चुके हैं मीटर को रिपेयर करने की, तो अपाचे के मीटर के रिपेयर की वीडियो नहीं थी, तो इसमें इसी फॉल्ट की हमने वीडियो बना दी है और वीडियोज़ आते रहेंगी, अलग-अलग फॉल्ट पे आपको मैं समझाते रहूँगा। फिलहाल ये छोटा सा फॉल्ट आपके साथ शेयर ज़रूर करो, लेकिन ये फॉल्ट बहुत लोगों के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। इस कंपनी के नए मीटर की कॉस्ट लगभग पाँच हज़ार रुपया है। तो अगर कस्टमर को ये फॉल्ट ही पता होता तो हमारे पास रिपेयरिंग के लिए क्यों आता, तो इसलिए इस फॉल्ट को ज़रूर मैं शेयर कर रहा हूँ आप लोगों के साथ। अब यहाँ पर क्या है कि इस पॉइंट को हमने पूरा करना है, तो इस जगह पर मैं थोड़ा सा स्क्रैच कर लेता हूँ। स्क्रैच करने से क्या होगा, यहाँ पर हम सोल्डरिंग प्रॉपर कर पाएंगे। एक जंपर मारना है हमने इधर पे, और जंपर को मारने से इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो जाएगा, बिल्कुल आपके ही सामने है। और यहाँ पर देखिए बहुत ही बारीकी से आप इसको स्क्रैच करिएगा। क्या होता है, मेन ट्वेल्व वोल्ट की लाइन है और इसी लाइन में अगर फॉल्ट आ जाए तो मीटर एक बार ऑन होके फिर से ऑफ हो जाता है। यहाँ पर हमने थोड़ा सा पेस्ट लगा लिया है। तो चलिए जंपर करने के लिए कोई ऐसी वायर ढूंढते हैं जिससे जंपर प्रॉपर किया जा सके। तो फाइनली यहाँ पर मैंने जंपर कर लिया। जंपर किस तरीके से करा आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए एक वायर हमने यहाँ से यहाँ तक पूरी करी है और उसके पीछे से जो जंपर था उसी को ही हमने उसी के ऊपर से एक जंपर वायर हमने डाल दी है। फ्रंट पे जंपर इसलिए नहीं करा क्योंकि वहाँ पर लॉक भी था, तो वहाँ पर लॉक बीच में फंस जा रहा था, तो पीछे से हमने वायर उसी होल के रास्ते डाली है जैसा वो ट्रैक चल रहा था। और नीचे पॉइंट पर टच ना हो इसलिए हम यहाँ पर इसको इंसुलेट कर देते हैं एक पेपर वगैरह लगा के, प्लास्टिक वगैरह लगा के, ताकि वो पॉइंट नीचे टच ना हो। तो एक वायर को हमने उस तरीके से मार के ऊपर से हल्का सा उसको बंद कर दिया है ग्लू वगैरह लगा के, ताकि वहाँ पर अब दोबारा से रस्टिंग ना हो कभी ऐसे। वैसे वाटर तो नहीं जाएगा, शीशे के ऊपर कभी अगर आपके दिक्कत आ रही हो तो उसको लेमिनेट ज़रूर कर लीजिएगा। तो जब भी ये प्रॉब्लम आती है तो यहाँ पर ज़रूर चेक करें, उस रेगुलेटर की पहली वाली लाइन को आप चेक कर लें, पहले वाले पॉइंट को ज़रूर ट्रैक करके देख लें, तो ये प्रॉब्लम वहीं से बनती है। अब यहाँ पर चलिए इसको हम टेस्ट करते हैं बाइक पे लगाकर। ये देखिए, छोटी सी वीडियो है लेकिन ये वीडियो से बहुत लोगों को फ़ायदा मिल सकता है। इसकी वायरिंग कभी आप अगर चाहते हैं तो वायरिंग का वीडियो भी मैं बना दूंगा। तो यहाँ पर देखिए ये मीटर अब प्रॉपरली वर्क कर रहा है। सिर्फ एक जंपर मारने से मीटर चालू हो गया और भाई साहब के पाँच हज़ार रुपये बच गए। अगर वो इस वीडियो को देख रहे हो तो प्लीज़ कमेंट कर लेना। और ये जिन कस्टमर का था उनका यहाँ पर आप देख लीजिएगा, आप थोड़ा सा हमारे साथ बातचीत भी कर रहे थे, काफ़ी परिचय भी उनके साथ, तो बड़ा अच्छा लगा यार। काफ़ी दूर दूर से लोग हमारे पास मीटर रिपेयर करवाने के लिए आते हैं। और इसी तरीके से अगर आप भी मीटर रिपेयर करवाना चाहते हैं तो बहुत जल्द मैं आपको एक नंबर प्रोवाइड करूंगा या एक एड्रेस प्रोवाइड करूंगा, जिसमें आप अगर ना भी आ सकते हो तो हमारे एड्रेस पर आप सामान भेजकर अपना इलेक्ट्रॉनिक का कोई भी ख़राब डिवाइस या मीटर हो, कुछ भी हो, ठीक करवा सकते हैं। लेकिन कुछ दिनों बाद जब मैं स्टार्ट कर दूंगा इस काम को, यानी कि ऑनलाइन मैं सामान लेना स्टार्ट कर दूंगा, तब मैं आपको एड्रेस इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन करके दे दूंगा। अब वहीं से हमें सामान भेज सकते हैं। कुछ भी हो, वूफर हो या फिर एम्पलीफायर्स हो, ख़राब मोबाइल हो जिसमें आपने फ़ोल्डर डलवाना हो। हालांकि हमारे पास मोबाइल रिपेयरिंग, इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रिकल तीनों काम है, तो हम बहुत ही आपको सस्ते दामों में सभी काम करके देंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए मीटर की पैकिंग का काम चल रहा है। और यहाँ पर आपको मैं पहले दिखा देता हूँ, ये जो शीशा मैं इसमें लगा रहा हूँ ना, यानी कि इस ऊपर का ग्लास जो लगा रहा हूँ, यहाँ पर एक क्रैक हुआ था। हालांकि कस्टमर ने इसको लेमिनेट कर दिया है। ऐसी कंडीशन में कभी भी आपके शीशे में दरार या फिर क्रैक आती है तो आपको या तो अच्छी तरीके से उसको लेमिनेट कर देना चाहिए या फिर उसको चेंज करवा देना चाहिए। चेंज करने में ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा, लेकिन अगर कभी मीटर के अंदर पानी घुस गया, मीटर ख़राब हो गया और ना बनने की कंडीशन में हुआ तो आपका बहुत ज़्यादा खर्चा हो सकता है। तो आई होप कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर लेना। अगर पसंद आए तो एक छोटा सा कमेंट करके वीडियो को लाइक अवश्य कर लेना। हम आपके लिए ऐसे ही वीडियोज़ लेके आते रहेंगे और कुछ नया आपको सिखाते रहेंगे। और अगर आप हमारे व्लॉग चैनल पर जुड़ना चाहते हैं तो इस वीडियो के या इस यूट्यूब चैनल के होम पेज में व्लॉग चैनल का लिंक है। और अगर आप हमारे मोबाइल रिपेयरिंग के चैनल पर जुड़ना चाहते हैं तो उस चैनल का नाम टेक हेल्प एंड गाइड है, उसमें भी जुड़कर आप मोबाइल रिपेयरिंग के बेसिक जानकारियाँ ले सकते हैं। तो फाइनली मीटर सक्सेसफुल बन गया है और इसके जो है पैकिंग का काम चल रहा है। उसके बाद मैं मीटर कस्टमर को दे दूंगा। और यहाँ पर ऐसी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर।